नमस्कार, India News के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर आप सभी का स्वागत है। आपके साथ में हूं वंदना। बात करेंगे urfi javed और चित्रा वाघ के बीच चल रहे घमासान को लेकर। जी हां, अब ये मामला क्योंकि महाराष्ट्र महिला राज्य आयोग की चौखट पर जा पहुंचा है, क्योंकि urfi javed खुद शिकायत करने के लिए पहुंची और वहां पर महाराष्ट्र राज्य महिला आयोग की जो अध्यक्ष हैं उनसे उन्होंने शिकायत की है। रूपाली से उन्होंने बताया कि किस तरह उन्हें जान से मारने की धमकियां मिल रही हैं, उन्हें सिक्योरिटी की ज़रूरत है, क्योंकि चित्रा वाघ की ओर से लगातार ये कहा गया है कि वो न्यूडिटी फैलाती हैं, महाराष्ट्र की सड़कों पर अश्लीलता परोसती हैं और पब्लिक प्लेस में जाकर इस तरह के कपड़े पहनती हैं कि लोग उनसे परेशान हो जाते हैं और समाज पर इसका बुरा असर पड़ता है। चित्रा वाघ खुलकर urfi javed के खिलाफ बोल रही हैं और इस तरह की हरकतों पर जान से मारने की धमकी भी उनको मिल रही है। ऐसे में urfi javed अब मदद की गुहार लगा रही हैं। हालांकि urfi javed बहुत ज़्यादा ब्लंट हैं और अपने बेबाक अपने बयानबाजी को लेकर भी वो सुर्खियों में रहती हैं और उन्हें कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि लोग उनके बारे में क्या बोलते हैं, किस तरह के कमेंट्स करते हैं। चित्रा वाघ की ओर से भी जो कार्रवाई अभी तक करवाई गई है उस पर भी urfi javed की ओर से ये कहा गया कि गुड जॉब चित्रा, वो खुलकर उनका समर्थन कर रही हैं, सपोर्ट कर रही हैं कि ठीक है, आपको जो लगता है आप करिए, लेकिन मुझे जो सही लगेगा मैं अपने जीवन में वही करूँगी, किसी के कहने से मेरे ऊपर कोई असर नहीं पड़ने वाला है। उसमें कई धाराएं उनके खिलाफ जोड़ी गई हैं। धारा 153A लगाई गई है और साथ ही 504, 506, 506 के तहत जो पब्लिक डोमेन को नुकसान पहुंचाने के लिए ये गंभीर धाराएं उनके खिलाफ लगाई गई हैं और आपराधिक धमकी देने के अपराध में ये धमकी दर्ज की गई है। ये उर्फी के वकील ने बताया है कि उर्फी की ओर से ये मुकदमा दर्ज करवाया गया है, क्योंकि इससे पहले चित्रा वाघ की ओर से urfi javed पर मुकदमा हुआ था और अब urfi javed की ओर से भी ये बैकफायर किया गया है और शिकायत दर्ज कराई गई है। ऐसे में अब क्योंकि राज्य महिला आयोग की ओर से भी इस मामले में पुलिस से थाने में शिकायत की गई है कि अब urfi javed को सिक्योरिटी मिलनी चाहिए। ऐसे में अब देखना होगा कि पुलिस की ओर से क्या इस पर रिएक्शन आता है और कितनी सिक्योरिटी urfi javed को दी जाती है और कब तक उन्हें सिक्योर किया जाता है और क्या urfi javed इस तरह की जो शिकायतें आ रही हैं या फिर जो धमकियां उनको दी जा रही हैं उससे वो पब्लिक में ये इस तरह की स्टंटबाजी करना बंद करेंगी। ये जो न्यूडिटी की बात सामने आ रही है, क्या वो ये सब बंद करने वाली है या फिर आने वाले दिनों में उनका कोई नया अवतार देखने को मिलेगा?